Hello friends, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? होप आप लोग अच्छे ही होंगे। आज है मंडे और आज सावन का दूसरा सोमवार है। तो बस मैंने जस्ट अभी कुछ टाइम पहले शावर लिया है, पूजा वगैरह कर ली है, तो सोचा अपना ब्लॉग स्टार्ट कर लेती हूँ। क्योंकि दो दिन से जो है मैंने कोई भी ब्लॉग नहीं बनाया, कल भी वीडियो शूट नहीं की थी और परसों भी नहीं की थी, ऐसे ही मन नहीं हुआ मेरा, तो सोचा आज बना लेते हैं और देखते हैं क्या रूटीन रहने वाला है, क्या आपके साथ शेयर करती हूँ। ये अभी गए हुए हैं मार्केट कुछ सामान वगैरह लेने के लिए, तो ऑयल वगैरह लेके आना था और नमकीन वगैरह भी बोल रहे थे लाने की, वेजिटेबल्स भी लाना था क्योंकि वेजिटेबल्स ख़त्म हो गई हैं सारी। और ये सब काम ना मंडे को ही ज़्यादातर करते हैं ये, क्योंकि हॉलीडे रहता है। और ऑयल भी जो है ना एक दो बार के लिए ही रखा हुआ है सब्ज़ी बनाने के लिए, तो मस्टर्ड ऑयल यूज करती हूँ मैं कुकिंग में, वही ख़त्म हो गया था। तो एक शॉप है वहीं से हम लोग जो है ना इकट्ठा ले लेते हैं, नहीं होता है तो बोतल ले लेते हैं या ओपन वाला ले लेते हैं, जैसा भी हो। तो देखते हैं क्या क्या लेकर आते हैं ये, जो भी लाएंगे ना आप लोगों को दिखा दूँगी। और अभी तो मैंने कुछ भी नहीं बनाया है, अब ये आ जाए तो इनसे पूछूंगी इनको क्या खाना है और अपने लिए चाय बनाऊंगी सबसे पहले तो। और कल इवनिंग में भी हमारे यहाँ बारिश हुई थी, तो मौसम जो है ना ठंडा हो गया है और ये हो रहा है कि बारिश होती है बंद हो जाती है, धूप निकल आती है तो गर्मी लगने लगती है। लेकिन कल बारिश हुई थी शाम को, तो नाइट से जो है ठंडक हो गई है और आवाज़ भी थोड़ी अजीब लग रही होगी आप लोगों को, क्योंकि मुझे जो है ना हल्का हल्का सा कोल्ड लग रहा है, इस वजह से आवाज़ थोड़ी चेंज लग रही होगी। तो चलिए मिलती हूँ मैं आप लोगों से थोड़ी देर बाद। तो फ्रेंड्स आप लोग सोच रहे होंगे ये मेरे साथ कौन है, ये है मेरी बड़ी भांजी से हाय। इससे पहले जो भांजी आई थी मैंने आप लोगों को दिखाया था, तो वो सेकंड नंबर की थी और सबसे बड़ी वाली ये है। और एक और है सानू, ये है सबसे छोटी वाली। तो मेरी ये तीन भांजियां हैं। और मैंने जो पानी पूरी आप लोगों को दिखाई थी, आप लोग उसकी रेसिपी मांग रहे हो, तो वो इसी ने बनाई थी, मेरी भांजी ने, और ये बहुत ही अच्छी पानी पूरी बनाती है। अब आज इतना टाइम नहीं है क्योंकि काफ़ी टाइम बाद आई है, तो थोड़ा टाइम स्पेंड करेंगे। नेक्स्ट टाइम बना के दिखाओगे?
यस।
ये आप लोगों को पक्का जो है रेसिपी शेयर करेगी, बताएगी, और बहुत ही अच्छी पानी पूरी बनाती है बिल्कुल मार्केट की तरह। तो चलिए अब मिलते हैं थोड़ी देर बाद।
यहाँ पर ये रखा हुआ है सामान जो कि ये मार्केट से लेकर आए हैं, तो बस यहाँ पर रख दिया है इन्होंने। जब भी लेकर आते हैं तो इसी तरह से रख देते हैं कुछ घंटों के लिए। अब ये ऐसे ही रखे रहेंगे। तो बस वेजिटेबल्स लेकर आए हैं, नमकीन के पैकेट हैं, ऑयल है, तो बस अब जो है इनको ऐसे ही छोड़ दूँगी। अभी मैं यहाँ पर बना रही हूँ चाय, तो बस मैंने पानी रख दिया है गैस पर और इसमें चीनी, चाय पत्ती, अदरक को ऐड कर दूँगी। मैंने अपने लिए चाय नहीं बनाई थी क्योंकि मुझे पता था ये लोग आने वाली हैं, तो मैं जो है रुक गई थी। मुझे ये था कि जब ये लोग आ जाएंगे तो साथ में ही पियेंगे, और ये भी मार्केट से आ गए हैं। तो बस जो छोटा कंटेनर है उसमें चीनी ख़त्म हो गई है, उसी को मैं फ़िल कर रही थी बड़े कंटेनर से। और यहाँ पर ये जो भांजी है मेरी किचन में ही खड़ी हुई है ताकि हम लोग जो है ना बातें भी कर लेते हैं।
यही होता है, जब भी कोई आता है ना तो मैं किचन में काम करती रहती हूँ और ये लोग साथ में खड़ी हो जाती हैं ताकि बातें भी कर लेते हैं। और कभी-कभी कोई आता है ना तो बातें तो होती ही हैं। और बस इससे पहले जो भांजी आई थी आपने देखा था, वो भी किचन में खड़ी हुई थी और ये भी। तो बस हम लोग जो है बातें कर रहे हैं यहाँ पर और मैंने अदरक और लौंग को कूट कर डाल दिया है। और यहाँ पर मैं छोटी वाली जो भांजी है उसी से पूछ रही थी कि वो बिस्किट खाएगी क्या, क्योंकि वो जो है अंदर रूम में बैठी हुई है, टीवी देख रही है, कार्टून वगैरह। तो उसी को जो है मैं बिस्किट वगैरह निकाल कर दे रही हूँ। और यहाँ पर ये देखिए अखरोट लिए हैं इसने और ये दांत से तोड़ रही है। तो मैंने बोला कि नहीं टूटेंगे, तो टूट गए लेकिन दांत से ही। और बस वो वही खा रही है। यहाँ पर मैं जो है उसके लिए बिस्किट निकाल रही हूँ। और ऐसे ही बस मस्ती गॉसिप चलती रहती है। कोई घर पर आता है ना तो काफ़ी अच्छा लगता है, क्योंकि आप देख ही रहे हैं मैं कितनी खुश हूँ। अकेले जो है बस उतना ही रहता है कि ये रहते हैं, इनसे बात कर लिया, हँसी मजाक कर लिया, लेकिन जब कोई आता है तो बातें भी करते हैं, हँसी मजाक भी होता रहता है। तो बस अच्छा लगता है इस तरह से। और यहाँ पर मैं साथ ही साथ ब्रेड भी सेक रही हूँ। तो ज़्यादा नहीं है, बस तीन ही ब्रेड बचे हुए हैं। तो बस मैंने जो तवा है उस पर बटर लगा दिया है और इनको सेक लूँगी। चाय भी बॉईल हो गई थी तो उसमें दूध मैंने ऐड कर दिया है। और मेरी एक दो सब्सक्राइबर हैं जिनका मैं नाम लेना चाहूँगी, वो काफ़ी दिन से मुझसे बोल रही हैं। सबसे पहले जिनका मैं नाम लूँगी वो है शिवांगी कुशवाहा, ये इटावा से हैं। और एक और है शिवांगी पासवान। तो बस इनके नाम मैंने ले लिए हैं। और यहाँ पर चाय भी बनकर हो चुकी है तैयार, तो बस इसी को मैं छान रही हूँ। यहाँ पर मैं इससे बोल रही थी कि क्या खाना है देख लो, तो ये यही बोल रही थी कि जब देखो आप खाने खाने की बोलती रहती हो, क्योंकि मेरी आदत है जब भी कोई आता है तो मेरा ये रहता है कि उनको क्या खाना है, क्या पसंद है। तो मैं यही बोलती हूँ जो खाना है मुझे बता दो, जो खाना है वो ले लो, खा लो। तो बस ये यही बोल रही थी, आप हमेशा ऐसे ही ज़िद करते हो खाने के लिए। चाय को मैंने छान लिया है और बस साथ में है ब्रेड। तो आप लोग भी आ जाइए हमारे साथ चाय पीने के लिए। और मैं नहीं खाने वाली हूँ, मैं सिर्फ चाय पीऊँगी, ये लोग खाएंगे ये। और यहाँ पर जो है मेरी भांजी देख रही है हमारी वेडिंग एल्बम। तो इसने ना देखी नहीं थी, बोल रही थी कि मामी मैंने आपकी एल्बम नहीं देखी है। और इसको जो है ना कुछ फ़ोटो वगैरह भी क्लिक करनी थी इससे, तो बस वही आराम से बैठ कर देख रही है। और ये भी बैठी हुई हैं। तो मैं आप लोगों को पास से दिखाती हूँ कि हमारी जो वेडिंग फ़ोटो है वो कैसी है। वैसे पहले आप लोगों के साथ मैं जो है ना अपनी वेडिंग एल्बम की पिक्स शेयर कर चुकी हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर ये बस वही देख रही हैं। और अभी मैं किचन में आ गई हूँ। यहाँ पर मैं सेक रही हूँ रोटियाँ। तो जो छोटी वाली भांजी है ना उसी के लिए सेक रही हूँ, क्योंकि उसकी थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं है।
उसको जो है मेडिसिन वगैरह चल रही हैं अभी उसकी, इसीलिए उसको सिंपल खाना देना है, चटपटा खाना नहीं देना है। तो मैंने सोचा कि बॉईल किए हुए आलू रखे हैं, उससे पूछ लिया था तो बोल रही थी बॉईल किए हुए आलू दे देना और साथ में जो है चपाती दे देना। तो बस मैंने आलू जो है उनको कट करके रख लिया, यहाँ पर चपाती भी सेक रही हूँ। और जो चपाती का कपड़ा रखती हूँ मैं कैसरोल में, वो मैंने वॉश किया था, बालकनी में डला हुआ था। तो बस मैंने अपनी भांजी से बोला था, वही जो है वो लेने के लिए गई हुई है। और मेरे कुछ सब्सक्राइबर हैं, चलिए उनको मैं विश कर देती हूँ। सबसे पहले जिनका मैं नाम लूँगी वो है अनु मली। इनके भाई का बर्थडे है तेरह जुलाई को, उनका नाम है Manish. So wish you happy birthday. एक और है निकिता, इनका बर्थडे है पंद्रह जुलाई को, so wish you happy birthday. और है पूनम रायकवार, इनकी बेटी का बर्थडे है तेरह जुलाई को, wish you happy birthday Tamanna बेटू।
So
और है ऋचा सिंह, इनकी सिस्टर का बर्थडे है बारह जुलाई को, so wish you happy birthday Sarita ji. एक और है विधि शर्मा, इनकी एनिवर्सरी है चौदह जुलाई को और इनकी ट्वेंटी फिफ्थ वेडिंग एनिवर्सरी है, so wish you happy wedding anniversary both of you. और है समीता चंद्रकांत, इनके बेटे का बर्थडे है ग्यारह जुलाई को, so wish you happy birthday. और समीता चंद्रकांत की एनिवर्सरी भी पंद्रह जुलाई को ही है, so wish you happy wedding anniversary both of you. और हैं झा झा, इनके हस्बैंड का बर्थडे है चौदह जुलाई को, उनका नाम है Abhishek, so wish you happy birthday. और हैं सौरभ संधू, इनके भतीजे का बर्थडे है चौदह जुलाई को, so wish you happy birthday Anmol बेटू। और हैं आलोक सिंह, इनके बेटे का बर्थडे है चौदह जुलाई को, so wish you happy birthday Ayush बेटू। और है प्रिया मोनू शर्मा, इनके भतीजे का बर्थडे है, डेट इन्होंने नहीं बताई या फिर मुझे याद नहीं है, उनका नाम है Prince, so wish you happy birthday Prince बेटू, आप खुश रहो, हैप्पी रहो। तो यहाँ पर जो चपाती हैं वो बनकर तैयार हो चुकी हैं और अब मैंने तवे पर ही थोड़ा सा ऑयल डाला है, इसमें मैंने थोड़ा सा जीरा ऐड कर दिया है, थोड़ी सी हल्दी पाउडर डाल दूँगी और बस जो आलू कट करके रखे हैं इनको ऐड कर दिया है और अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तो उसको जो है ना डॉक्टर ने नमक और मिर्च वगैरह खाने से मना किया है, तो इसीलिए बिल्कुल थोड़ा सा सेंधा नमक डाला है और अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा इनको चला लूँगी ताकि जो है उसको खाने में अच्छा लगे। और बस अब जो है मैं प्लेट में निकाल कर दे दूँगी।
और अब मैं बनाऊँगी सोया चंक्स पुलाव, जो कि मेरी इस भांजी को खाना था। तो मैंने पूछ लिया था, बोल रही थी, मामी, आप जो है पुलाव बनाओ जो सोयाबीन वगैरह डालकर बनाते हो। और यहाँ पर आप सोच रहे होंगे, ये जो हरा धनिया वगैरह क्यों तोड़ रही है? तो ये बनाने वाली है पानी टिक्की का पानी, क्योंकि ये पानी पूरी अच्छी बना लेती है, उसका पानी भी खुद ही बनाती है। पानी पूरी तो ये मार्केट से लेकर आए थे पैकेट तो बस मैंने बोला कि तुम आ गई हो तो पानी पूरी का पानी बना दो, क्योंकि ये जो है ना बहुत ही टेस्टी पानी बनाती है, बिल्कुल मार्केट की तरह। तो बस वही बना रही है, उसी के लिए हरा धनिया, हरी मिर्च वगैरह निकाल रही है और पूछ रही थी कि मामी इतना इतना, मैंने बोला ठीक है। और बस वो अपने हिसाब से जो है पानी पूरी का पानी बना देगी। तो मैं जो है रेसिपी इस बार पूरी सूट नहीं की है, क्योंकि जब मैं पानी पूरी दिखाऊँगी उसी टाइम पानी भी दिखाऊँगी पूरी रेसिपी। तो बस यहाँ पर मैंने सोया पुलाव की तैयारी कर ली है, सारी चॉपिंग वगैरह कर ली है और कुकर रख दिया है गैस पर, इसमें ऑयल ऐड कर दिया है। ऑयल गर्म हो जाएगा, उसके बाद मैंने यहाँ पर डाल दिया है आधा चम्मच जीरा, साथ ही मैं इसमें थोड़ी सी सरसों ऐड कर दूँगी और मैंने जो है राइस को भी वॉश करके रख दिया है। जब तक ये सब मसाला होगा उतनी देर के लिए। और राई और जीरा तड़क गए हैं, फ्राई हो गए हैं। अब इसमें मैं कटी हुई प्याज और हरी मिर्च को ऐड कर दूँगी। तो बस मैंने एक प्याज ली थी जिसको लंबे लंबे स्लाइस में कट किया था। दो से तीन हरी मिर्च थी, उनको कट कर दिया है। और साथ ही में जो भी आपके पास वेजिटेबल्स अवेलेबल हो, जो आप डालना चाहते हो, आपको अच्छी लगती हो, वो आप डाल सकते हैं, कोई भी अपनी पसंद की। और बस यहाँ पर अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, अच्छे से जो है मिक्स कर दूँगी। और अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी आलू। तो इनको जो है ना मेरी भांजी नहीं कट किया, पतले पतले स्लाइस में, वरना आप थोड़े छोटे मोटे मोटे स्लाइस रख सकते हो, क्योंकि ये जो है पकी जाएँगे। और यहाँ पर बस इसमें मटर ऐड कर दी है, साथ ही मैं इसमें जो है सोया चंक्स ऐड कर दूँगी। तो ये मिनी सोया चंक्स हैं, इनको मैंने भिगो कर रख दिया था और अच्छे से दोनों हथेली से दबाकर इनका पानी मैंने निकाल दिया है और अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। और नमक डाल दूँगी थोड़ा सा, अभी जो वेजिटेबल्स डाली हैं उनके हिसाब से आप इसमें टमाटर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं जो है भूल गई थी टमाटर ऐड करना, तो आप ऐड कर दीजिएगा। अच्छे से मिक्स कर दूँगी, थोड़ी देर के लिए इनको फ्राई कर लेना है और फिर इसमें जो है और मसाले ऐड करेंगे। तो बस इसको मैंने जो है थोड़ी देर के लिए भून लिया है। अब इसमें मैं डाल दूँगी एक चौथाई चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच से ज़्यादा ही डाला है।
अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही मैं इसमें मैं डाल दूँगी बिरयानी पुलाव मसाला। तो ये जो है मैंने आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा ऐड कर दिया था और इसको भी अच्छे से मिक्स कर दूँगी। और बस यहाँ पर डाल दूँगी राइस जो कि वॉश करके रखे थे, अच्छे से मिक्स कर देना है। और इनको जो है थोड़ा सा ऐसे ही मैं चलाऊँगी, मिक्स करने के बाद भूनूँगी राइस को और बस इसमें फिर ऐड कर दूँगी पानी। तो जितना राइस लिया है उसका डबल पानी ऐड कर दें। बाकी राइस राइस के ऊपर होता है तो मैंने जो है एक कटोरी राइस लिया था, दो कटोरी पानी ऐड कर दिया है और अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसमें मैं डाल दूँगी नमक पूरे राइस के हिसाब से। साथ ही मैं इसमें मैं एक चम्मच देसी घी ऐड कर दूँगी, उससे जो है ना टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है, तो ज़रूर लास्ट में ऐड कर दीजिएगा। और बस कुकर को बंद कर दूँगी तो हमारे जो राइस है वो बनकर तैयार हो जाएंगे। सोया चंक्स पुलाव तो बिसल आने दूँगी और यहाँ पर ये बन चुके हैं। कुकर को ओपन करते हैं और ये मेरी भांजी थी तो वही जो है इस तरह से हाथ कर रही थी। और ये आप देख सकते हैं कि वेज पुलाव बनकर तैयार है, सोयाबीन पुलाव। अच्छे से इनको मैं मिक्स कर रही हूँ और प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो बस ये बन चुके हैं, गर्मा गर्म खाने के लिए तैयार हैं। आप अचार के साथ या ऐसे भी खा सकते हैं।
और ये है मेरी भांजी जो कि खा रही है राइस। इसकी डिमांड पर ही मैंने ये सोया पुलाव बनाए हैं। कैसे बने हैं? सो यम्मी। तो बस ये यहाँ पर एंजॉय कर रही है। आप लोग भी आ जाइए खाने के लिए। तो चलिए आप ये आराम से बैठकर खा लें।
अभी टाइम हो गया है साढ़े चार का और बस ये लोग जो हैं जा रही हैं। तो मैंने बोला कि आप सभी को बाय बोल दें और बस मैं जो है बाहर गेट पर इनको छोड़ने के लिए जा रही हूँ। और यहाँ पर जो है मैं कुछ बता रही थी, कुछ बोल रही थी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस ब्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं। अगर आज का ये ब्लॉग आप लोगों को पसंद आए सो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
अभी टाइम हो गया है इवनिंग का और जो सारी ये वेजिटेबल्स जो लेकर आए थे उनको मैंने वॉश कर दिया है। तो ये फली हैं और यहाँ पर ये है बैंगन और भिंडी है, एक ही बास्केट में रख दी मैंने। लौकी है और यहाँ पर ये हैं टमाटर और छोटे वाले बैंगन, भरमा बैंगन बनाने के लिए। और ये हैं तोरई और आलू। तो मैंने जो है ना एक बास्केट में दो दो सब्जियां रख दी हैं ताकि ये अच्छे से सूख जाएं, इनको वॉश करके रख दिया है। और ये जो सब्जियां हैं इनको वॉश करने में आधा घंटा आराम से लग जाता है। ये नया काम शुरू हो गया है तो टाइम तो लगता ही है। यहाँ पर जो है ये फ्रिज की बास्केट भी वॉश करके रख दी है क्योंकि ये वेजिटेबल्स सूख जाएंगी तो फिर इसमें मैं रख दूँगी।